अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
बेटी को पढ़ने में मन नहीं लगता, यदि पढ़ने में मन नहीं लगता तो आप देखिए बेटी, देखिए घर में जो अब पढ़ाई करने वाले बच्चे हैं उनको किस दिशा में बैठ के पढ़ना चाहिए, उस दिशा का भी एक बड़ा महत्व होता है। गलत दिशा में बैठ के पढ़ेंगे तो बिल्कुल मन नहीं लगेगा। वायव्य कोण में बैठ के पढ़ेंगे बिल्कुल मन नहीं लगेगा। सही दिशा कौन सी है? ईशान कोण, पूरब और उत्तर का जो कोना है, या तो पूर्वी, पूरब और उत्तर की तरफ, पूरब उत्तर के कोने में वहां बैठ के पढ़ाई की जाए, पूरब दिशा की तरफ मुंह करके या उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके पढ़ाई की जाए तो पढ़ाई करने वाले हर बच्चे का मन जल्दी से भागता नहीं है। अब कोई बैठ जाए कि वायव्य कोण में तो वहां बिल्कुल मन नहीं लगेगा। इसीलिए आपको पढ़ाई के लिए सबसे उत्तम दिशा, सबसे जो उत्तम कोटि की दिशा है पूरब और उत्तर, ईशान, जहां भगवान का स्थान होता है वह स्थान उत्तम है। या तो उत्तर दिशा में आपका कमरा है तो उत्तर दिशा में भी पूरब की तरफ खिसक के, ज़्यादा पूरब की तरफ आओ, पूरब की तरफ कमरा है तो हल्का सा उत्तर की तरफ खिसक आओ। बस यही पढ़ाई का सबसे उच्च कोटि का स्थान है। बच्चों के कमरे भी, पढ़ाई करने वाले बच्चों के कमरे भी घर में इसी दिशा में बनवाने चाहिए ताकि बच्चों की पढ़ाई में कोई बाधा ना आए। तो बच्चों की पढ़ाई के लिए शुभ स्थान ये है। दूसरा, बच्चों को सवेरे जल्दी उठाकर उनसे जल चढ़वाया करिए सूर्य भगवान को। बच्चों के हाथ से तुलसी में जल डलवाइए और बच्चों को पहले थोड़ा सा मंत्र का जाप कराइए। कोई भी एक मंत्र हो, आप चाहे श्री राम जय राम जय जय राम का जाप कराएं, चाहे तो आप अपने बच्चों को सरस्वत्यै नमः का जाप कराएं। इन मंत्रों का जाप कराने से क्या होगा, बच्चों की बुद्धि स्थिर होती है। स्थिर होगी तो मन पढ़ाई में लगेगा, स्थिर नहीं होगी मन पढ़ाई में कभी नहीं लगेगा। बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल से दूर रखना चाहिए, उचित जो है वो देखें, बाकी मोबाइल ना हो। यदि बच्चे बहुत कुछ मोबाइल में देखते हैं तो उसी से उनका मन भटकने लग जाता है, बार बार मन उसी की तरफ जाता है। भाई आप अपनी बात करिए ना, आप मोबाइल उठाते हैं 2 मिनट के लिए, फेसबुक चलाने में इतने मस्त हो जाते हैं कि आधा घंटा बीत जाता है आपको। तो ऐसी बच्चों के साथ है, फिर वो बढ़ता जाता है और पढ़ाई पीछे होती जाती है। इसीलिए हर समस्या का समाधान केवल सावधानी है, और वो भी बच्चों की भी, माता पिता की भी।